नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि Single Use Plastic ये क्या होता है, क्योंकि अभी गवर्नमेंट ने 1 जुलाई से Single Use Plastic के ऊपर Ban लगाने की बात कह दी है, जिसके चलते काफ़ी सारी जो बड़ी कंपनी है उसके गले सूख गए हैं। अभी हाल ही में जैसे अमूल डेयरी, जो अमूल का जो दूध आता है, अमूल जो कंपनी है, उन्होंने कहा है कि देखिए जी, गवर्नमेंट को कहा है एक साल का मौका दे दीजिए, हम अपने प्रोडक्ट को या फिर कहेंगे जो जिसमें हम पैकेजिंग करते हैं हम उसको बदलने का हमें टाइम चाहिए, ताकि हमारा नुकसान ना हो, साथ ही साथ जो किसान है उनका भी नुकसान ना हो। खैर, अब बात करते हैं कि जो अमूल ने ये बात बोली कि किसानों का नुकसान नहीं होगा या फिर इनको कितनी परेशानी होगी Single Use Plastic Ban हो जाने से, तो इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अभी हाल ही में सरकार ने क्या किया कि जो Single Use Plastic वाली जो भी चीजें हैं उनकी एक लिस्ट बनाई है, उनकी सूची तैयार की है और कहा है कि 1 जुलाई 2022 को इन सब के ऊपर Ban लगा दिया जाएगा। अब जैसे ही Ban लगाने की बात की गई, बहुत सारी कंपनीज आ गई ये कह-, कहने कि देखिए जी हमें टाइम दे दीजिए। और गवर्नमेंट ने ऐसा नहीं है कि अभी रातों रात ये प्लान बनाया हो और अभी एक दो दिन पहले ही कहा हो कि हम Ban कर रहे हैं। नहीं भाई, ये पिछले एक साल से पहले भी हम कह सकते हैं कि ये प्लान चल रहा है और अभी भी काफ़ी सारी कंपनीज हैं जिनको टाइम अभी भी चाहिए। खैर, 1 जुलाई से किन किन चीज़ों के ऊपर Ban लगने वाला है इनको एक बार जान लेते हैं। देखिए, 1 जुलाई से जो पॉलीस्टीरीन, पॉलीस्टीरीन और विस्तारित पॉलीस्टीरीन सहित अधिसूचित एकल उपयोग वाली जो प्लास्टिक है उनके manufacture, उनके हम कहें कि, कि import, stocking, distribution, sale, use, इन सब चीज़ों के ऊपर प्रतिबंध लगेगा। अब Single Use Plastic होता क्या है, एक तो ये दिमाग में आ रहा होगा सर इससे नुकसान क्या हो रहा है, ये होता क्या है और कितना ज़्यादा ये यूज़ हो रहा है कि कंपनी इतनी ज़्यादा हड़बड़ाई हुई है। तो एक छोटा सा मैं आपके सामने एक डेटा पेश करता हूँ। देखिए, जो अमूल कंपनी है उन्होंने कहा है कि भैया हमें एक, एक साल का टाइम चाहिए। देखिए, इनका जो स्ट्रो है ना, जो आप स्ट्रो पीते हैं, जो Single Use Plastic के अंदर जो स्ट्रो आती है, जो आप पानी की बोतल लेते हैं बिस्लेरी की, तो वो Single Use Plastic के अंदर है। चाय का कप होता है वो Single Use Plastic के अंदर आता है। Single Use Plastic का मतलब है एक बार आपने यूज किया फिर उसको थ्रो कर दिया, कंपनी तो यही कहती है। अब यहां पर आपने देखा हो ये जो स्ट्रो होती है ना, अमूल की जो कंपनी है, अमूल जो कंपनी है उसको डेली, उसको डेली 10 से 12 लाख स्ट्रो की जरूरत पड़ती है। तो भाई साहब ये अगर बंद कर देंगे तो ये 10 से 12 लाख जो स्ट्रो है ये कहां से लाएंगे। फिर एक इसका आर्ग्यूमेंट आता है कि पेपर स्ट्रो आती है उनका यूज कर लो। अब पेपर स्ट्रो जो है वो भारत में जो ये उपलब्ध है नहीं, हमें ये import करनी पड़ती है। ये कहाँ से, चीन से, इंडोनेशिया से, क्योंकि जिस तरीके के पेड़ से पेपर स्ट्रो बनती है वो भारत में है नहीं, इसलिए बाहर से मंगानी पड़ रही है। जिससे क्या होगा, चीज़ें महंगी हो जाएंगी, महंगी हो जाएंगी, ऑटोमेटिकली एक जो कस्टमर है उसके ऊपर इन सब चीज़ों का प्रभाव पड़ेगा, इकोनॉमी के ऊपर प्रभाव पड़ेगा यहाँ पर। तो ये सब चीज़ें कहना है। खैर एक तो ये हो गया इनका एक वैलिड पॉइंट। अब बात करते हैं कि सिंगल जो प्लास्टिक यूज है या फिर ये जो प्लास्टिक है ये कितना ज़्यादा नुकसान कर रहा है, इसको हम जान लेते हैं। देखिए जो एक तरीके से हम बात करें, ये जो हम बीच हम देखते हैं ना कि समुद्र के जो किनारे हैं, जो स्ट्रो पीते हैं, यहाँ पर जब स्ट्रो इकट्ठा किए गए या फिर कहें कि जो यहाँ पर कछुए जो मरे पाए गए, उन कछुओं में से 30% कछुए ऐसे थे जब इनके पेट को चिप चीरा गया तो उसके अंदर ये स्ट्रो भरा हुआ था। तो कितना ज्यादा ये नुकसान कर रहा है जलीय जीवों को या फिर हमारी ही लाइफ को। देखिए ये जो प्लास्टिक है, सिंगल यूज प्लास्टिक है, वो पेट्रोकेमिकल से बने हुए होते हैं। तो जिनसे क्या होता है, इनसे चैन रिएक्शन करवाकर इनको बनाया जाता है। अब चैन रिएक्शन अगर कुछ भी गड़बड़ हो गई तो वो चैन रिएक्शन आपने सुना होगा ना, कैंसर का कारण बन जाती है, क्योंकि हमारे शरीर में चले जाते हैं और हमारे शरीर में जाने के बाद हमारे हार्मोन्स में गड़बड़ करना शुरू कर देते हैं, जिससे कहीं ना कहीं ये जो है वो कैंसर का एक कारण बनना स्टार्ट हो जाती है। एक तो ये, दूसरे इसके अलावा जो 9 जो रीजंस इसके दिए गए हैं, तो देखिए मेड फ्रॉम फॉसिल फ्यूल, इनसे बने हुए होते हैं, ह्यूज कार्बन फुटप्रिंट्स हैं, विल स्टिल ये सैकड़ों सालों तक मतलब जमीन पर पड़े रहते हैं, इनका कुछ भी मतलब कि इनको यूज नहीं किया जा सकता, इनको रिसाइकल नहीं किया जा सकता, बहुत कम मात्रा में इनका रिसाइकल किया जा सकता है, और ये बहुत ज़्यादा जहरीले और टॉक्सिक या फिर कहीं कि ड्रिंक के अंदर आते हैं, फिर ये और ज़्यादा चीज़ों को जहरीला बना देते हैं, इससे हार्मोन गड़बड़ा जाते हैं, कैंसर इससे हो जाते हैं। पोल्यूट, पोल्यूटर्स आवर ओशंस, मतलब कि जो पोल्यूट्स आवर ओशंस, हमारे जो समुद्र हैं उनको प्रदूषित कर रहे हैं, जलीय जीवों को ये मार रहे हैं, हमारी फूड चैन के अंदर ये आ रहे हैं। तो इतने सारे कारण हैं सिंगल यूज प्लास्टिक को Ban करने के। अब जो कंपनीज हैं उनका कहना है कि देखिए जो हम जूस देते हैं, आपने जो फ्रूटी देखी होगी उसके पीछे जो आप प्लास्टिक का एक जो स्ट्रो देखते हैं, अगर वो ही नहीं आएगी तो उसको कौन खरीदेगा। तो इन्होंने कहा कि देखिए पेपर आप यूज कर लीजिए, पेपर वाली स्ट्रो, भाई पेपर वाली स्ट्रो यूज करेंगे उसकी कीमत 2 से 3 गुना जो वो ज़्यादा एक्सपेंसिव है जो हम सिंपल ये जो प्लास्टिक वाली स्ट्रो यूज करते हैं। तो इससे डायरेक्टली जो है 10 रुपए की हम कोई चीज़ बेच पा रहे हैं वो नहीं बेच पाएंगे, तो ये कंपनीज का कहना है। खैर अब यहाँ पर इसमें Ban क्या क्या होगा, जो कटलरी हैं, जो स्ट्रो हैं, जो ईयरबड हैं, जो प्लास्टिक के जो आते हैं, और जो प्लास्टिक आइसक्रीम के साथ जो स्टिक लगी हुई होती हैं, कैंडी प्लास्टिक स्टिक होगी, बैलून स्टिक होगी, प्रोडक्ट रैपिंग एंड कवर्स हो गए, थिन थर्मोकोल शीट हो गई, पीवीसी बैनर्स हो गए, और भी बहुत सारे प्रोडक्ट हैं। खैर इनकी भी एक लिस्ट मैं आप लोगों को आगे इसी वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ। खैर अब इसके अलावा जो आपने एक ये जो कॉफ़ी बनाने वाली एक कंपनी है इसके बारे में सुना होगा, स्टारबक्स। इसका कहना है कि भाई हम तो पूरे साल जो है वर्ल्ड वाइड पूरे साल हमको 1 बिलियन से भी ज़्यादा स्ट्रो की जरूरत पड़ती है। तो देखिए एक सिंपल स्ट्रो की अगर हम बात करें, ये तो एक डेटा हमारे सामने निकल कर आ रहा है। जो आप अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर जाते हैं जहां पर कोई भी डेटा निकल के नहीं आता, तो वो तो एक अलग ही लेवल है। जैसे आप जूस पीने की दुकान पर गए, जहां से आपने स्ट्रो ले लिया, बहुत सारे ऐसे हमने देखते हैं कि गिलास के अंदर जूस डलवाएंगे, उसको भी गिलास में नहीं पिया जाएगा, उसको एक पीने के लिए स्ट्रो अलग से लेंगे, तो वो एक अलग ही डेटा है, उसका कोई भी हमारे सामने स्पेसिफिक डेटा सामने नहीं आया। और यहाँ पर जो मैकडोनल्ड है उन्होंने कहा है कि हमें तो हर दिन 18 लाख 18 लाख जो है वो स्ट्रो की जरूरत पड़ती है, तो इनके लिए कितनी ज़्यादा जरूरी है। तो ये स्ट्रो की मैं आपको अहमियत बता रहा हूँ। देखिए फ्रांस जो है वो पहली कंट्री बन गई थी जिन्होंने प्लास्टिक प्लेट और कटलरी के ऊपर Ban लगाया था। साउथ कोरिया ने भी काफ़ी सारी मार्केट जो सुपर मार्केट है वहां पर Single Use Plastic के ऊपर या बैग के ऊपर Ban लगा रखा है। अब बात कर लेते हैं कि क्या होता है single use plastic. Single use plastic, जैसे आप इस नाम को समझ पा रहे हैं तो सिंगल का मतलब यानी एक बार, यूज यानी इस्तेमाल, प्लास्टिक यानी जो प्लास्टिक हमने पढ़ा है, तो यानी एक बार जिसका यूज कर पाए। जैसे आपने स्ट्रो है, आपने उसको यूज किया, आपने थ्रो कर दिया, वो Single Use Plastic के अंदर आ गई। फिर अगर आपने जो पानी की बोतल आप सफ़र करते हैं, ट्रैवल करते हैं, तो आपने देखा होगा कि आपने एक बिस्लेरी की बोतल ले ली, आपने उसको पिया, लेकिन काफ़ी सारे हमारे देश में महान कलाकार हैं, उसको तब तक चलाए रहते हैं तब तक वो उसका पानी जो अंदर दिखना ही बंद हो जाए, यानी वो बोतल काली ना पड़ जाए तब तक उसका यूज़ करते हैं। तो वो ऐसा नहीं करिए क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। जैसे मैंने कहा ना कि ये काफ़ी टाइम तक धरती पर पड़े रहते हैं, जिससे ये माइक्रो प्लास्टिक में कन्वर्ट हो जाते हैं, वो हमारी फूड चेन फूड चेन के अंदर आ जाते हैं, जिससे हमें ही नुकसान हो रहा है। तो यहाँ पर जो इसके highest share of plastic manufacture and used, जो हम इसके बारे में बात करें, देखिए सिंगल यूज जो प्लास्टिक है वो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। जितना भी अगर हम प्लास्टिक अगर हम बात करें, उस प्लास्टिक का एक पूरा शेयर है, इस पूरे प्लास्टिक शेयर में से Single Use Plastic शेयर काफ़ी बड़ा है, जिसके अंदर हम बात करते हैं पैकेजिंग से लेकर, यानी पैकेजिंग जो भी पैकेजिंग हम करते हैं, जो खाने की पैकेजिंग होती है, जो बोतल आ जाती है, बोतल भले वो पानी की हो, शैम्पू की हो, डिटर्जेंट, कॉस्मेटिक, इनकी आ जाती है, पॉलिथीन बैग आ जाते हैं, फेस मास्क आ जाते हैं, कॉफ़ी कप आ जाते हैं, या फिर ट्रैश बैग आ जाते हैं, फूड पैकेजिंग जैसे मैंने कहा, सारी चीज़ें जो हैं वो Single Use Plastic के अंदर आ जाती है। तो एक बहुत बड़ा व्यापक एरिया है Single Use Plastic का। अब दुनिया भर में जो उत्पादित प्लास्टिक है उसका एक तिहाई हिस्सा, इसको समझिए। देखिए ऑस्ट्रेलिया जो, वैसे ऑस्ट्रेलिया जो है नंबर टॉप थ्री के अंदर कंट्रीज में आती है जो इसमें प्लास्टिक सबसे ज्यादा यूज करती है सिंगल प्लास्टिक के अंदर। तो ऑस्ट्रेलिया की एक कंपनी है मिंडेरू फाउंडेशन, 2021 में इसने अपनी एक रिपोर्ट दी और इस रिपोर्ट में कहा गया जो Single Use Plastic है पूरे ग्लोबल में अगर हम बात करें एक तिहाई हिस्सा है इसका, जिसमें नाइन जो 98% जीवाश्म यानी फॉसिल फ्यूल से निर्मित है, यानी कि एक तिहाई हिस्सा जो जो कचरा है वो प्लास्टिक है, वो Single-use plastic है, ये इस फाउंडेशन का कहना है। और प्लास्टिक का क्या करते हैं, जैसे आपने देखा होगा आप घूमने जाते हैं, ट्रैवल करते हैं या अपने आसपास के एरिया में देखते हैं, किसी ने कुछ प्लास्टिक का आ, कोई फ्रूटी पी तो उसने वहीं वो फ्रूटी जो है वो थ्रो कर दी, जैसे करनी नहीं चाहिए। तो एक तरीके से उसको हम करते क्या है, या तो उसको खुले में ही छोड़ देते हैं, या उसको ज़मीन में दबा दिया जाता है, या उसको जला दिया जाता है। तो यहाँ पर एक रिपोर्ट निकल के आती है 2019, एक वैश्विक स्तर पर 130 में, वैश्विक स्तर पर यानी ग्लोबल लेवल पे बात हो रही है, 130 मिलियन मैट्रिक टन जो प्लास्टिक है उसको वो कचरे के लिए जिम्मेदार है, जिसमें से सभी को या तो ऐसे किया जाता है कि उनको जला दिया जाता है, या फिर जमीन के ऊपर ऐसे फेंक दिया जाता है, या उसको जमीन के अंदर दबा दिया जाता है, यानी वो पर्यावरण में सीधे ऐसे ही छोड़ दिया जाता है, जो पर्यावरण को सोचिए कितना ज्यादा नुकसानदायक होगा। अब यहाँ पर इनको कलेक्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है, जो जो Single-use plastic होते हैं इनको कलेक्ट करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि ये इतने छोटे होते हैं, किसी को दिखता नहीं है, दिखता नहीं है तो भैया वो पड़ा रहता है जमीन के ऊपर, वो धीरे धीरे रिश्ता रिश्ता जमीन के अंदर चला जाता है और वो धीरे धीरे हमारी फूड चेन के अंदर आ जाता है और फिर वो सीधा हमें इफेक्ट करता है हमारे शरीर के ऊपर। अब कहा जा रहा है कि ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में योगदान, यानी कि जो ग्रीन हाउस गैसेज है उसके उसमें बढ़ावा भी देगा 2050 तक आने वाले टाइम में 5 से 10% ये जिम्मेदार होगा Single-use plastic. भारत के लिए जो डेटा निकल कर आया है अगर हम उसमें बात करते हैं तो देखिए भारत जो है वो टॉप 100 कंट्रीज में शामिल है जो Single-use plastic इतना यूज कर रहा है, उसमें कचरा जो फैला रहा है। भारत का रैंक 94 आता है हमारे सामने। टॉप थर्ड के अंदर जो है सिंगापुर है, ऑस्ट्रेलिया और ओमान है। सालाना अगर हम बात करें भारत की तो 11.8 मिलियन मैट्रिक टन जो हम डोमेस्टिक प्रोडक्शन करते हैं, 2.9 मैट्रिक मिलियन टन जो हम जो import बाहर से मंगाते हैं। और भारत का जो अगर Single-use plastic का अगर कचरे की बात करें तो 5.6 मिलियन मैट्रिक टन निकल के आता है, जो प्रति व्यक्ति का अगर हम इसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो 4 किलो बनता है हमारे सामने, तो बहुत ज़्यादा एक वैल्यू निकल कर आती है। अब Single-use plastic को ही क्यों चुना गया और बाकी कचरा और बाकी जो प्लास्टिक है उसको क्यों नहीं चुना गया? इसका सबसे बड़ा रीजन है इसको मतलब कि इसको इकट्ठा करना कठिनाई होती है, इसके रिसाइकलिंग में, इसको कलेक्ट करने में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम इसी को होती है, क्योंकि ये इतना छोटा होता है कि हमें दिखता नहीं है। दूसरी बात यह है कि अगर ये जमीन पर पड़ा रहता है तो ये माइक्रो प्लास्टिक में कन्वर्ट हो जाता है। अगर माइक्रो प्लास्टिक में जब कन्वर्ट होता है तो सीधा सीधा हमारे खाने पे इफेक्ट पड़ता है, हमारे शरीर पर प्रभाव पड़ता है इसका, जो बहुत ज्यादा हानिकारक है। और Single-use plastic का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो पैकेजिंग के अंदर यूज हो रहा है, पैकेजिंग के अंदर Single-use plastic अगर बात करूं तो 95% Single-use plastic है वो सीधा सीधा पैकेजिंग में यूज हो रहा है। टूथपेस्ट से लेकर शेविंग क्रीम से लेकर जो खाना जो फ्रोजन फूड है उसमें इसका यूज किया जाता है। और जो जितनी भी चीज़ें इसके अंदर चुनी गई हैं वो उसमें अगर देखें तो उसका टर्नओवर वाली जो वैल्यू है वो आर्थिक प्रभाव से इतना ज़्यादा प्रभाव नहीं डालने वाली है, ऐसी उम्मीद लगाई जा रही है।
अब प्रतिबंध जो लगा दिया जाएगा तो उसकी निगरानी कैसे किया जाएगा, तो एक आता है हमारे सामने सीपीसीबी यानी सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, और जो एक आता है हमारे सामने एसपीसीबी यानी स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। ये अपने अपने लेवल के ऊपर जो है अपनी निगरानी करेंगी और सेंटर को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगी। अब यहाँ पर आपके सामने ये डेटा लिखा हुआ है, डेटा क्या, जो चीज़ों के ऊपर जो Ban लगने वाला है वो सारी चीज़ें आपके सामने लिखी हुई हैं। अब जो जिन, जो जारी निदान दिशा निर्देश हैं उनके बारे में अगर हम बात करते हैं तो देखिए, जो नेशनल लेवल पर अगर हम बात करें, राज्य यानी स्टेट लेवल के ऊपर या लोकल बॉडी के ऊपर अगर हम बात करें, दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। उदाहरण के लिए जो पेट्रोकेमिकल जो उद्योग है उनको साफ मना कर दिया गया है कि जो भी Single Use Plastic की जो कंपनीज हैं जो प्लास्टिक बनाती हैं आप उनको रॉ मटेरियल प्रोवाइड नहीं करेंगे। साथ ही साथ एसपीसीबी और जो प्रदूषण नियंत्रण समितियां हैं उनको Single Use Plastic वाली जो भी उद्योग हैं जो Single Use Plastic का निर्माण करती हैं उनको उनके जो लाइसेंस हैं उनके अंदर संशोधन करने में, उनके ज, जो भी लाइसेंस है उनको रद्द करने या फिर उनको उनके अंदर अमेंड करने के उनके पास दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। और जो भी लोकल बॉडीज़ हैं, जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं, उनको इस इस शर्त के साथ जो कमर्शियल लाइसेंस जारी करने के निर्देश दिए गए हैं कि वो अपने जो परिसर है यानी जो अपने प्रीमाइस है, अपने जो जगह है, वहां पर वो Single Use Plastic का यूज नहीं होने देंगे। अगर ऐसा करते हुए पाए गए तो उनका लाइसेंस रद्द कर दिया जाएगा। अब कंपोस्टेबल एंड बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक को बढ़ावा दिया जाएगा। सौ दो सौ से ऐसी निर्माता जो जो कहेंगे कि manufacture हैं जिनको जो कंपोस्टेबल यानी बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक है उनको बढ़ावा देने के लिए उनको लाइसेंस दिया, प्रोवाइड करवाया जाएगा। अब पनिशमेंट क्या है, देखिए पनिशमेंट इसके अंदर बोली गई है कि पाँच साल की सजा होगी। जो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है आपको ये ध्यान रखना है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986। अगर जो भी इस तरीके का उल्लंघन करता हुआ पाया गया तो उसके ऊपर पाँच साल की सजा होगी या फिर कहें कि एक लाख रुपया उसको जुर्माना दिया जाएगा या फिर दोनों ही हो सकते हैं। और उल्लंघनकर्ताओं को एसपीसीबी द्वारा जो पर्यावरण की जितना भी नुकसान हुआ है उसका भुगतान उनको करना पड़ेगा। प्लास्टिक कचरे पर नगरपालिका कानून भी है, उनकी अपनी एक दंड संहिता है, उनके अपने पीनल कोड्स हैं। अब यहाँ पर बात करें जो एक इसको निपटाने के लिए, Single Use Plastic को निपटाने के लिए अन्य देश कितना प्रयास कर रहे हैं, तो देखिए 2022 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा में भारत समेत 124 देशों ने इस समझौते पर साइन किए थे और यहाँ पर कहा था कि हम शुरुआत से लेकर यानी प्लास्टिक के प्रोडक्शन से लेकर उसके डिस्पोजल यानी प्लास्टिक को एक जो चरण होता है ना कि यहाँ से बनना शुरू हुआ और यहाँ पर वो खत्म होता है, इस पूरी चीज को हम कंट्रोल करेंगे ताकि हम प्लास्टिक पोल्यूशन को कंट्रोल कर पाएं। 2019 तक अड़सठ देशों ने, 68 देशों ने अपने अपने यहाँ पर अलग अलग ऑर्डर जो है वो जारी किए, प्लास्टिक बैग को प्रतिबंध किया यहाँ पर। अब अलग अलग देशों की बात करें तो बांग्लादेश जो नंबर वन पर निकल के आता है, जिन्होंने 2002 के अंदर जो पतले प्लास्टिक बैग है उनके ऊपर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश बन गया था। न्यूजीलैंड जो है 2019 में नया एक तरीके से हम कह सकते हैं कि नवीनतम देश बना है जिसने प्लास्टिक बैग पर प्रतिबंध लगाया है। चीन ने दो हज़ार बीस के अंदर एक तरीके से एक फेस चला दिया है कि अपनी अपनी जगह पर, कुछ जगह पर इंप्लीमेंटेशन कर दिया है कि प्लास्टिक बैग को बंद किया जाए। अमेरिका के अंदर आठ राज्यों ने अपने यहाँ पर प्लास्टिक जो है Single-use Plastic जो है वो बैग है उन पे प्रतिबंध लगा रखा है, जिसकी शुरुआत 2014 में ही हो गई थी, कैलिफोर्निया से हुई थी। और सिएटल ने 2018 के अंदर प्लास्टिक स्ट्रो पर प्रतिबंध लगाया दिया था। पहला प्रमुख अमेरिकी शहर बना था ये सिएटल। अब यूरोपीय संघ है, तो यूरोपीय संघ ने देखिए क्या कहा है, जुलाई 2021 में Single Use Plastic पर दिशा निर्देश जारी किए गए हैं यूरोपीय संघ में। उन्होंने कहा है कि जो Single Use Plastic के अगर यहाँ पर कोई विकल्प मौजूद हैं, हम उनके ऊपर प्रतिबंध लगा रहे हैं। जैसे हमने स्ट्रो के ऊपर प्रतिबंध लगाया, स्ट्रो जो प्लास्टिक वाली है, अगर उसका प्रतिबंध, उसका विकल्प ये है कि एक पेपर वाली स्ट्रो उपलब्ध हो सकती है, तो हम जो प्लास्टिक वाली है उसको हम हमारे यहाँ पर यूज़ नहीं होने देंगे। तो यहाँ पर उन्होंने कहा है कि जो प्लास्टिक प्लेट हैं, कटलरी हैं, स्ट्रो, स्ट्रो हैं, बैलून स्टिक हैं, कॉटन बर्ड्स हैं, को यूरोपियन के सदस्य देशों में उनके जो मार्केट है वहाँ पर नहीं रखा जाएगा। और साथ ही साथ इसको और ज़्यादा एक्सपेंड किया जाएगा, जिसके अंदर जो पॉलीस्टीरीन से बने जो कप हैं, खाद्य हैं, पे कंटेनर हैं, ऑक्सो डिग्रेडेबल प्लास्टिक है, इन सभी उत्पादों से बने जो भी चीज़ें हैं उनको भी इसी तरीके से ट्रीट किया जाएगा। तो ये चीज़ें हो गई हमारे सामने। उम्मीद करता हूँ कि जो Single Use Plastic है उससे रिलेटेड आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। वीडियो की पीडीएफ जो है मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ का एक, पीडीएफ का नहीं, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो भाई साहब क्या कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, जिससे हमें भी बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching.